आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel KAVINDRA BHAIYA में। तो दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास सिक्स का पा, अगला पाठ जो है पंद्रह पाठ, ठीक है। क्लास सिक्स का महान व्यक्तित्व सारांश और सभी प्रश्नोत्तर करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों पहले हम लोग इसका पाठ का नाम पढ़ लेते हैं। तो हमारे पाठ का नाम है महाराजा सुहेलदेव, ठीक है। तो आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे, ये कौन थे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये हैं महाराजा सुहेलदेव, ठीक है। तो चलिए इनके बारे में पढ़ते हैं। बच्चों आप लोगों ने बहराइच जनपद का नाम सुना होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे बोल रहा है कि आप लोगों ने बहराइच जो जनपद है उनका उसका नाम सुना होगा। धार्मिक क्षेत्र में बहराइच का महत्वपूर्ण स्थान है। महर्षि अष्टावक्र, भगवान बुद्ध आदि की यह तप स्थली रही। यानी कि यह दो जो महर्षि अष्टा अष्टावक्र और भगवान बुद्ध थे यहाँ पे आकर तपस्या करते थे, ठीक है। अहिंसा के अवतार भगवान बुद्ध यही यही जेतवन में कई वर्ष तक वर्षा ऋतु के चौमासे व्यतीत करने आते थे, ठीक है। हिंसा का प्रतीक जनता को अपन जनता को अपने लूटमार और आतंक के भयभीत करने वाला कुख्यात डाकू अंगुलीमाल, ठीक है, यही जालिनी वन में रहता था। भगवान बुद्ध ने यही उसे अहिंसा धर्म के द, अहिंसा अहिंसा धर्म के दीक्षित किया था। तो दोस्तों चलिए इनके बारे में अब शुरू होता है। भारत नेपाल सीमा के निकट बहराइच जनपद में बाबागंज रेलवे स्टेशन से तीन किलोमीटर की दूरी पर, ठीक है, तीन किलोमीटर की दूरी पर चरदा के प्रसिद्ध किले का चरदा के प्रसिद्ध किले का ध्वंसावशेष उस ओर आने वाले यात्रियों के मस्तिष्क में अपनी मुख भाषा अपनी मुख भाषा की एक करुण स्मृति भर देता है। वर्षा पूर्व वर्षा पूर्व यहाँ एक राजा सॉरी वर्षों पूर्व वर्षों पूर्व यहाँ एक राजा का शासन था, ठीक है। वर्षों पूर्व यानी कि वर्षों पहले, ठीक है, अब से अब वर्षों पर वर्षों वर्ष पहले मतलब यहाँ पे एक राजा शासन करता था, उनका नाम सुहेलदेव था, ठीक है। जो राजा राज्य करते थे उनका नाम सुहेलदेव था।
उन्हें सुहिरध्वज भी कहा जाता है, जो कि मोरध्वज, मकरध्वज आदि क्षत्रिय राज्यों के नाम से मिलकर मिलता जुलता है। ठीक है। ध्व अलग अलग इतिहासकार राजा इतिहासकार राजा सुहेलदेव को भर थारू अथवा राजपूत जाति का मानते थे। चरदा की हिल चरदा की डीह राजा सुहेलदेव का किला माना जाता है। गजनी के सुल्तान मोहम्मद गजनवी का नवासा सैयद सलार समूह सैयद सलार मसूद गाजी ने पंजाब से बहराइच तक जब अपनी विजय विजय पताका, ठीक है, विजय पताका फहराई, उस समय बहराइच के इसी नरेश महाराजा सुहेलदेव ने छोटे छोटे पहाड़ी राज्यों की संयुक्त सेना गठित कर उन्हें पराजित किया, ठीक है, उन्हें पराजित किया। अपने प, अपने प्रजानों की रक्षा के और वहाँ की और वहाँ के लोगों की लाज बचाई, ठीक है। तो चलिए और आगे देखते हैं। हमारा आगे है बहराइच में साढ़े सात किलोमीटर पूर्व रेलवे स्टेशन बहराइच के निकट चित्तौरा झील है, ठीक है। इसी के किनारे जहां से टेढ़ी नदी कुटिला निकलती है। देखिए दोस्तों, यह प्रश्न पूछ सकता है कि टेढ़ी नदी किसे कहते हैं, तो आप बता देंगे कुटिला, ठीक है, कुटिला। तो चलिए आगे देखते हैं। राजा सुहेलदेव से सैयद सलार सैयद सलार, ठीक है, सैयद सलार मसूद गाजी घम घमसान युद्ध में पराजित होकर शहीद हो गए। सैयद सलार मसूद गाजी को पराजित करने के कारण इनका पूरा नाम सॉरी इनका नाम पूरे भारत में फैल गया था, ठीक है। इन्होंने केवल सैयद सलार को पराजित नहीं किया, वरन बाद में भी ये विदेशी आक्रमणकारियों के आक्रमणकारियों से निरंतर लोहा लेते रहे। राजा सुहेलदेव स्मारक स्मृति के की ओर से महाराजा सुहेलदेव की स्मृति से चौतास झील के किनारे स्थित स्थित उक्त ऐतिहासिक स्थल जहां पर उन्होंने सैयद सलाजार मसूद गाजी को परास्त कर शहीद किया था, एक मंदिर का निर्माण कराया एक मंदिर का निर्माण कराया गया है और उनकी मूर्ति स्थापित की गई है। उनकी स्मृति में इस स्थान का नाम सुहाल सुहेल नगर रखा गया है। प्रतिवर्ष बसंत पंचमी के यहाँ मेला लगता है। मतलब बसंत पंचमी को वहाँ पे जहाँ मंदिर बना है वहाँ पर मेला लगता है। इस ज़िले में स्थानीय नीति रिवाज सॉरी रीति रिवाजों में सुहेलदेव का स्मर, स्मरण बड़े आदर पूर्वक किया जाता है। स्मरण मतलब होता है याद, ठीक है? स्मरण मतलब होता है याद याद करना, ठीक है? चलिए दोस्तों, अब इससे रिलेटेड कुछ अभ्यास प्रश्न करते हैं। तो हमारा आज का प्रश्न पहला है, महाराजा सुहेलदेव कहाँ के राजा थे और वे क्यों प्रसिद्ध हैं? ठीक है तो चलिए इनके बारे में, चलिए इनका उत्तर देखते हैं। तो उत्तर है हम लोगों का, महाराजा सुहेलदेव चरदा के राजा थे। उन्होंने सैयद सलार मसूद गाजी को हराया था और विदेशी आक्रमणकारियों से लोहा लेकर जनता की रक्षा की थी। वे अपने वीरता के लिए प्रसिद्ध थे, सॉरी प्रसिद्ध हैं। ठीक है, चलिए दूसरा नंबर देखते हैं प्रश्न हमारा। दोनों में प्रश्न है, बहराइच जनपद किन किन विभूतियों की तपस्थली रही है? चलिए इसका उत्तर देखते हैं। उत्तर है, बहराइच जनपद महर्षि अष्टावक्र और भगवान बुद्ध की तप स्थली रही है, जहां वे ये दोनों लोग तप करते थे। ठीक है, तीसरा प्रश्न है हम लोगों का कि भगवान बुद्ध 24 वर्ष तक वर्षा ऋतु वर्षा ऋतु में चौमासे व्यतीत करने किस स्थान पर आते थे? तो उत्तर है हम लोगों का, भगवान बुद्ध कई वर्षों तक वर्षा ऋतु के चौमासे व्यतीत करने जेतवन आते थे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम लोगों का चार नंबर प्रश्न देखते हैं। हमारा चार नंबर प्रश्न है, नीचे कथन पर सही या गलत का चिन्ह लगाइए। ठीक है, तो हम लोगों का नंबर है, महाराजा सुहेल देव को मकध्वज मकरिध्वज नाम से भी जाना जाता है। तो ये हम लोगों का गलत है। तो हम लोगों का ख नंबर है, चरदा की ही चरदा की डीह राजा सुहेलदेव का किला माना जाता है। तो ये हम लोगों का सही है। और हम लोगों का ग नंबर है, सुहेल नगर में प्रतिवर्ष बसंत पंचमी को मेला लगता है। यह भी हम लोगों का सही है। घ नंबर है हम लोगों का, सैयद सलार मसूद गाजी टेढ़ी नदी के किनारे युद्ध में विजय हुआ था। वो विजयी नहीं बल्कि हारा था, ठीक है, पराजित हुआ था। तो ये हम लोगों का गलत है। तो दोस्तों यहाँ से हम लोगों का इनका खत्म होता है अभ्यास प्रश्न और इनका कहानी जो था वो खत्म होता है। तो हमारे चैनल पर बने रहने के लिए धन्यवाद।